लोग भी लोग नमस्कार हरे कृष्णा स्वागत करता हूँ आपके और हमारे चैनल फ्लैम स्पोर्ट्स में NBA के बारे बात करेंगे एटलांटा वॉक्स वर्सिस मिलुवगी बाक्स ये टील की दोस्तो बात करूँ तो ट्रेंग का दोस्तो इंजरी है अभी बात करूँ तो भी क्वेश्चेनेबल बताया जा रहा है बाकी दोस्तो चोथा मुकाबला है दो मुकाबला तो ओलड़ी मिलुवग की बक्स जीत गया है और एक मुकाबला एटलांटा वॉक्स जीता है तो यह दोस्तो फॉर्स मुकाबला होने वाला है काफी IMP मुकाबला है इटलन्टा की तरब से अगर ए मुकाबला मिलोग की जीत गया तो दोस्तो तीन एक की लीड बना लेगा और एक ही मुकाबला जीतना उसको पढ़ेगा ठीक है डायरक फाइनल में पहुंच जाएगा तो यहाँ पर स्टार्टिंग लेप से स्टार्ट करते हैं ट्रेंग को दोस की बात करू चुह लिडे मिडल्टन यानि संटी टुकुम्बो ब्रूक लोपेज और पीजेट कर्चे से खेला डिस्टार्ट करने वाले हैं फ्रेंड्स यहाँ पर लास्ड गेम देख सकते हो एटलनेट वोक्स का 49 मीड खेलाता ट्रेयंग 35 पॉंट और दोस्तों सीर्फ व बात करू दोस्तों फ्लोफ फिर से फ्लोफ हुआ था यार बोग्दान वीच स्तीन स्टील और एक ब्लोक काफी अच्छा है लेकिन ओफेंसिवली बिल्कुल डाउन ठीक है क्लेंड का पहला दोस्तों भी देख सकते हो यह भी कुछ खास पाहमस नहीं है जोन कोलिंस के दोस् दास हमें मिला था था अठावर चारीबंड और दोस्त ले उसने किये थे लुव विलियमस दोस्तों अठावर मिट खेला था सोलोमन हिल 15 मिट और ओको दोस्तों तो 9 मिनिट खेलने के लिए मोका मिला था दोस्तो यह है अमारा टेलीग्राम चैनल नाम है फ्लैम स्पोर्ट यहां पे स्टार्टिंग लाप आपको इन्फरमेसी मिल जाएंगा इन्बिया का ड्रीम मिले उनकी टीम अपडिट मिल जाएंगी दोस्तो यह है एसल का रिजल्ट पिछला एटियल वर्सिस मिलोग के बक्स का सेम टीम मैंने आपको स्टीर किया था उसके बाद दोस्तो आज क्लिपट वर्सिस दोस्तो यहाँ पे देख सकतो डिमर्करस कजिन्स को उडली साथ परसन लोग ले थे और हमने दोस्तो लिया था बहुत ही बड़े आरे दोस्त आ सार्ज करके पर हमारे टेलीग्राम चनल जोइन कर सकते हो फ्लेम स्पोर्ट दोस्तो बाई सीधर सब्सक्राइबर है उसमें जोइन करना है यह तोटली फेक है 29 दरवाला अभी दोस्तो मिलो की बक्स के बारे बात करेंगे दोस्तो उसका यहां पर रेकोर्ड देख सकते हो बक्स का उसके तीन मेंन प्लेयर से इसली की वज़े से इस साल मेरी खाल से NBA का चेंपियन ले जाएगा मिलो की बक्स ठीक है वोलीडे है मिललेटन है और यानि से सुटिंग दोस्तो मिलल टॉन का है डिफेंस होलीडे का है और दोस्तो अटेकिंग दोस्तो यहां पर तीनों के तीनों करते है लेकिन पिडबल डबल लगाय था अहुलेडे दोस्तो ओफेंसिवली फोफ हुआ था लेकिन दोस्तो उसने आसिस्ट रचा किया था और दो ब्लोक और दो स्टील गिये थे पिजे टकर दोस्तो तीन पोइंट एट रिबाउंट दो आसिस्ट रोपेस दोस्तो पच्चीस मिट इसको टाइम डिक्रीस हो गया अभी उसकी जगह दोस्तो थोड़ा बोट टाइम पॉर्तस को मिल रहा है क्योंकि पॉर्तस जो काफी अच्छा ओफेंसिवली खेल रहा है पे 40% यानि कि 45% के आसपास 3 पॉइंट सुटिंग कर रहा है अभी ड्रीम 11 टीम के बारे में दोस्तो बात करेंगे जहां पर दोस्तो बात की जाए तो दो टीम अभी अवेलेबल है इस मेंच के लिए अच्छे से अच्छे होलीडे के साथ दोस्तो मिलेटन और यानिस का दोनों टीम के बारे में अभी इस वीडियो में चर्चा करेंगे लेकिन ग्रेंडली की पिक्स में आपको बता दो सबसे पहले ग्रेंडली की पिक्स रहेगा ट्रे यंग ठीक अभी तो क्वेश्चनबल dust लेकिन मेरे कहल से अच्छा मुकबला है उसके लिए जरूरी है सेकं के बाद ग्रेंडली की पीक में बहुत इच्छी ग्रेंडली की पीक है ठीक है डिलियों ग्रीनरी भी दोस्तों ग्रेंडली की पीक है बाकि दोस्तों यहां पर लोपेस है कपेला है कपेला दोस्तों एक बार अच्छा काम किया था अभी बाकि सारा फ्लोपी हुआ था और कोगनू लेना जरूर है यहाँ पे टक कर लेना है यहाँ पे कानिक्टन है और दोस्तों यहाँ पे है सोलोमान हील अगर सोलोमान हील प्लस यहाँ पे पेट कनिक्टन को कॉंबिनेशन ट्राई किया तो केविन हंटर आएगा और हील की जगा दोस्तों आप लू विलियम्स को ल ने को भी ले सकते हो लेकिन उसको दोस्तों उतना साइब टाइम नहीं मिला गए जितना एटेटर कॉंबो को मिलेगा अगर वन सैड़ेट गेम हुआ तो एटेटर कॉंबो को टाइम मिलेगा था ना सिस की बात करा हूँ ए दूस्तों ए भी अच्छा मुझे कॉंबिनेशन रख सकते हो जो मैंने आपको पहले टीम बताया उसमें यानिस से एस्पी रहेगा वाइस के लिए मिडेट नून और दूस्तों होलीडे अवेलेबल है दूस्तों एक और आपको ग्रेंडली की टीम बना नहीं है जिसमें दूस्तों यानिस को आपको नहीं रखना है बाकी सा लेगरम चैनल में मिलेगा जोहन कर लेना नाम है फ्लैम स्पोर्ट तो बास यारी शुड में इतना ही वाइव फ्रेंड्स अरे क्रिश्ना टेक केर